देश दुनिया और बिहार से जोड़ी खबरों से हम आपको रूबरू कराएंगे सबसे पहले खबरे देश की कॉंग्रिस ने गुजरात विधान सबा चिनाओं के लिए उम्मिद्वारों की दूसरी लिस्ट जारी कर दी है इनमें से 46 कानिडेट्स के नाम है लिस्ट में लिम्मबंडी से कलपना करमसी भाई मकवाना, डेडिया पाड़ा एस्टी से जमार बेन, सुखलाल, बसवा और करन से भार्ती प्रकाश पटेल शामिल है वहीं गुजराद विधांतरबा चुनाओ के लिए भाजपा ने 160 के लिए प्रत्याशी घोसित कर दिये है 27 साल से काबिज भाजपा ने नए चेहरों पर दाव लगाने का काम्याब फॉर्मूला कायम रखा है इस बार 38 नए चेहरों को मौका दिया गया है वहीं 75 विधायकों को भी रिपीट किया गया है जमू कश्मीर के शोपिया में सुरक्षा बलो ने जैसे मुहम्मद के एक आतंकी को मारगिराया है आतंकी की पहचान कमरान भाई और हनीश के रूप में हुई है जो कुलगाम शोपिया इलाके में आक्टिव और कई आतंकी घटनाओं में शामिल रहा है जमू कश्मीर कुलिस के मुदाबिक शोपिया के कौपरेन इलाके में आतंकीयों के साथ मुटभेट चल रही है अभी भी कुछ और आतंक वादियों के छीपे रहने की खबर है एसकी सोमनात घारगे का कहना है कि यह कैसे आई कहां से आई उसकी जाच की जा रही है सारी समगरी पानी के अंदर थी इसलिए उसकी ब्लास्ट की क्यापिसिटी खत्म हो गई केंड्रिये वित मंत्री निर्मला सीता रमन और अमेरिके वित मंत्री जनेट येलेन आज नई दिली में जलवाई वित सहित परास्प्रिक हिट के कई मुद्दों पर चर्चा करेंगे दोनों नेता भारत, अमेरिका, आर्थिक और वितिये साजेदारी की नौवी बैठक का नेर्ट वित करेंगे अमेरिका वित मंत्री जनेट येलेन 11 नवंबर को एक दिवसी दोरे पर भारत आएंगी प्रिधान मंत्री नरेंद मोदी आज यानी 11 नवंबर करनाट का और तमिलनाडू के दोरे पर रहेंगे इस दोरान वह बैंगलूरूप में कैमपे गोडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट के टर्मिनल 2 का उदगाटन करेंगे जानकाडी के अनुसार ये टर्मिनल लगभग 5,000 कडो रूपय की लागत से बना है प्रिवर्टन इदर्शाले E.D. का डावा है कि दिल्ली में नई शराब बिक्री निटी से जुड़े मामले में 100 कडो रूपय की रिश्वत दी गई है जिसमें उप मुख्य मंत्री मनीश शिशोदिया आरोपी हैं जेंसी ने दावा किया कि शिशोदिया सही तीन धर्जन से अधिक वी आईपी ने डिजिटल सबूतों को नस्ट करने के लिए कथी तोर पर 140 मुवाईल फोन बदले मामले में जेंसी और CBI द्वारा कई बार छापे मारी का सिकार हुए शिशोदिया ने किसी भी गलत काम से इंकार किया और कहा कि यारोप राजनिती से प्रेडित है उनका कहना है कि छापे मारी में उनके खिलाफ कुछ नहीं मिला है उत्राखंड सरकार ने योग गुरू बाबा रामदेव के पतंजली ग्रूप की पांच दवाओं के प्रोडाक्शन का बैन कर दिया है ये दवाएं दिवेफार्मसी द्वारा बनाई जाती है उत्राखंड की आईडवेद और यूनानी लाइसेंस और्थिरिटी के मुताब किन दवाओं के विग्यापन भ्रहों फैलाने वाले हैं हालाकि बाबा रामदेव ने कहा कि उन्हें ऐसे किसी आदेश की कौपी अब तक नहीं मिली है उनका दावा है कि ये सब कुछ आईडवेद विरोधी ड्रग माफिया की साजिश है अब खबरें विदेश की पिछले 9 महिने से युक्रेन और रूस की लडाई में लाखों की संख्या में लोग पलायन कर चुके हैं इस बीच युक्रेन के दूसरे बड़े शहर खैरोसोन को रूसी स्यानिकों ने छोड़ कर जा रहे हैं इस कदम के साथ श्टायर रूस के बीच जंग खतम हो सकता है लेकिन यु पाकिस्तान में आर्मी चीफ की निव्ति के लिए सरगर्मी तेज हो गई है जनरल कमर जावेद बाजवा का कारेकाल 29 नमंबर को पूरा होगा प्रधान मंत्री सहबास सरीफ मिस्त्र से पाकिस्तान न लोटकर बड़े भाई और पूर्ण पीम नवास सरीफ से मिलने लंदन पोहँच गया है लंदन में पूरा सरीफ कुनबा जोटा हुआ है अब खबरें बिहार से मुझाफर पूर के कुड़ने विडायन सभा में पास दिसंबर को होने वाले उप्चनाओं में भाजपा नए रनीती के तहब प्रचार करेंगे भाजपा निताओं के मुताबिक कुड़नी के 49 पंचायतों से 1666 गावों में असी टीम बना करके कारेकरता जन्समपर करेंगे वहीं देश के प्रतम सिक्षा मंत्री मौलाना अबुल कलाम आजाद का आज जन्विन के मौके पर बिहार के मुख्य मंत्री नितीश कुमार सिक्षा दिवसकारिक्रम का उद्भार्चन करेंगे कारिक्रम का आयोजिन पटना के स्रिक्रिष्ट मिमोरियल हॉल में होगा वहीं मुंगेर के धरहरा में पुलिस का स्टडी में एक सक्ष की मौत हो गई है मौत के बाद परिजनों ने जम कर हंगामा किया वहीं पुलिस का दावा है कि यह है एक हाथसा है मौत की पहचान नलंदा जिला के सर में थाना अंदर गद हुसैना गाओं के विनेश्वर मांची के बेटे अस्वोख मांची के रूप में की गई है जानकारी का नुसार शराप इने के आरोप में पकड़ा गया था विहार के कुर्णिवदान सभा सीथ पर उप्चुना होने वाला है इसको लेकर तमाम राजनितिक पार्टियां अपनी अपनी ताकत लगा रही है इसी भी शबिहार भाजपा के प्रभारी और रास्ठीय महामंत्री विनोध ताबडे भी पटना आने की तयारी करने हैं अगले सब्ता 15 नवंबर को वे दो दिवस्य दोरे पर पटना आएंगे दिनोध ताबडे ने दर्भंगा और भागलपुर में पार्टी पदाधिकारियों की बैठक बुलाई उनके आगमन को लेकर पार्टी तयारियों में जुट गई है इस दोरान तावडे दर्भंगा में नौ जिला के पाटी पदाधिकारियों के साथ संगर्ठ नात्मक गतिविधियों की समिक्षा करेंगे इसके दूसरे दिन 16 नवंबर को वेभागल पूर जाएंगे और कारिक्रम में हिस्सा भी लेंगे ज्यान की धर्ती बोथ गया में दलाई लामा के आगमन का समय नज़्दीक आता जा रहा है वह करीब धाई वर्ष बाद यहां आ रहे है कोरोणा की वज़े से बीते दो वर्षों से उनका आना नहीं हो सका था इससे पूर्व अक्सर दिसंबर में ज्यान की धर्ती पर आते रहे हैं, साथी प्रवचन भी देते हैं, शूत्रों का कहना है कि 20 दिसंबर को दलाई लामा बोध गया में आ जाएंगे और जन्वरी तक प्रवास पर रहेंगे अब खबरें खेल जगत की टी 20 वर्ल्ड कप के सेमी फाइनल में बीते दिन भारत के सामने इंगलांड था और ऐसे में पूरे देश को उमीद की की टीम इंडिया फाइनल्स में पहुंच जाएगी और पाकिस्तान को मात देगी लेकिन इंगलांड से टीम इंडिया को मात मिली और टी 20 वर्ल्ड कप का इ हमेशा पूरे देश के जीतने के सपनों को हासिल करने के लिए जान लगाते हुए देखने पर शियर करने का अनुभव हमेशा सांदार रहा है। हलाकि आपके फिनाले का सफर थोड़ा छोटा रहा बावजूर इसके हमने इसका हर पल इंज्वाय किया। मैं आपर पूरे देश की योड से टक्टकी लगात्र देखने की वज़स से पढ़ने वाले दवाब की कल्पना भी नहीं कर सकता। पिलहाल के लिए इतना ही बाकी की खबरों के लिए इंसाइडर लाइफ के साथ बने रहें।